अरिस की सिक्वेंच को भीब एक स्टूडियो आइमेन ग्रीन स्क्रीन के हेल्प से शूट किये गए थे जैसे की मूबी का ये सिन देखिए एसार के एंड जान का ये फाइट सिक्वेंच को रियल में एक स्टूडियो के अंदर शूट करा गये था जहां पर आप देख साकते हैं बेक्डाउंड पे ग्रिन काप्टा सेट करके शूट किया गया था जो एडिटिंग टाइम रिमूब करके सीजी बिल्डिंग एड रोड लोकेशान मार्च की गई मुभी का यहाँ वाला सीकुंश में काफी सारे चीजी वेपेक्स यूज की गए थे जैसे कि यह हिल वाला सावी एंभार्नमेंट को सीजी के हिल्फ से क्रेट की गई यहां पे जो छोब पार दिखाय गया था वो भी 100% CG and Vpex कई था इस सीकुन्स में दिखाई गई SRK and Salman Khan का साभी action scene अलग से Vpex studio के अंदर shooting करा गए था यहाँ पे ब्रीज के जागा पे basic set तायर करे गई थी जो post editing time CG वाला train and breeze एड़ क्या गए था मुभी का पहला बला सीकुन्स में SRK का ये चोपार scene a real नहीं थे इस सीकुन्स में दिखाई गई साभी building and Dubai city environment को CG के त्रू create करा गए था बाट इसे पहले SRK का चोपार से आने वाला सीन को green screen studio की आंदर एक डामी चोपार में shoot किये गए थे और बाद में ये शोट को CG चोपार के साथ मार्स की गई पाठन मुवी का यह बला बाइक चेजिंग एक्सन सीकुन्स रियल लोकेशन पे शूट हुआ था आपको बात दू कि ये प्लेज साइबेरिया का फ्रोजन लेक बाइकल पे शूट कराया था ये सबी खतने शोट स्टार्ड में दौरा दिखा गया है लेकिन में करेक्टर का सबी क्लोज अफ शॉट भीपेक स्टूडियो के अंदर शूट किये गए थे इस स्रीकुन्स में जब दीपी का आइस लेयर की अंदर ठंड पानी में गिर जाती है उसी सीन की शूटिंग एक्चुल में ब्लीव स्क्रीन स्टूडियो में शूट करे गई थी जो पोस्ट पानी के अंदर एसर के दीपीका को बचाय था और यह वाला सीन बिल्कु ट्राइलेंड पे शूट किया गया था आप यहापे क्लेरली नोटिस कर सकते हैं जो पानी के अंदर एसर के का सभी हैर का मुव्मेंट एक्चॉली सीजी के थूट दिखाय गया है पाठन मुवि में सालमान खंड का एक कैम एक्छन सीन ठाव इस सीकॉनस को भी ग्रिं्ड स्क्रीन स्टूडियो में शूट कैदेग थे इस सीकॉनस के लिए एक डामी ट्रेंड यूज रागा था बाद मेजब ट्रेंड ब्ला jon थना उसी सीकॉनस पे ब्ल्लाइव वाला त पाठन मुवी का फास्ट स्रीकुंट्स में काफी साथ स्वेशल एफेक्ट एड भी एपेक्स यूज़ की गई इस स्रीकुंट्स पे जो चौपार दिखा गया था एक्चॉल में यह सीजी वाला चौपार है एंड यह वाला एक्समसीन को सीजी बिल्डिंग की अंदर दिखा गया है है हलाकि मुवी का शूटिंग के लिए साभी रियल कार यूज़ किये गए थे लेकिन मुवी का काफी अरिस्की मोमेंट को दिखाने के लिए सीजी कार की हेल्प लेनी पड़ी थी मुवी का क्लाइमेक्स सीकेंस पे यह फ्लाइंग जैट वाला सीकेंस तो अम्विजिंग था आपको बात दूँ कि यह खत्रनक सीम को पूरा स्टुडिय की अंदर शूट करे गई थी यहाँ पे फ्लाइंग जैट की जागा पे एक बेसिक फ्रेम प्लेन कापड़ा के साथ करेक्टर की बैक साइड पे सेट करके शूट किये गए थे जो पोस्ट एडिटिंग के टाइम रिमूब करके सीजी जैट मार्च कर दी गई एक्चुल में मूवी का यहाँ वाला पूरा सीक्योंस भार्चुल वीडियो गेम की तरह दिखाया गया है क्योंकि यहाँ पे पूरा स्काइड एंड हील वाला एनभार्णमेंट भार्चुल था इवेन सभी लॉंग शॉट वाला करेक्टर्स को सीजी के थूँ स्क्रिन पे प्रेजिएंट की गई